हलो स्टुडेंट्स तो कैसे आप सब आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं वी फामिसी फर्स समस्टर ह्यूमन एनाटोमी एंड फीजियोलोजी का एक टॉपिक जिसका नाम है इंटेग्यूमेट्री सिस्टम ओके जिसके अंदर अपन स्कीन के बारे में पड़ेंगे इसकी स्ट्रक्चर देखेंगे इसके फंशन देखेंगे तो लेक्चर इंपोडेंट है क्योंकि इसकीन से आपको 5 मार्क्स का या फिर 10 मार्क्स का क्योशन पूचा ही जाता है हर अल्टेट इयर में तो लेक्चर को जियान से सुनना इंटेग्यूमेट्री सिस्टम जिसमें देखेंगे इसकीन की स्ट्रक्चर एंड फंशन अगर आपको और विडियोज देखनी है तो मैंने प्ले लिस्ट के निंग डिस्क्रिप्शन में दे रखिए aren इंटेगयूमेट्री सिस्टम में हम क्या पढ़ते हैं इंटेग्यूमेट्री सिस्टम में हम ऑटड़ते हैं animal body की और हमारी body की जो outer layer है वो है skin तो मतलब हम integumentary system में skin के बारे में पढ़ने वाले हैं देखो मैंने यहाँ पर लिखा भी है कि integumentary system जो होता है वो concern करता है with the organ forming outermost layer of animal body हमारी body की जो outermost layer होती है उसे हम कहते हैं skin और जो skin होती है वो largest organ होती है हमारी body की तो हमारी body की largest organ है skin और skin के ही बारे में हम पढ़ने वाले हैं integumentary system में ठीके जो integumentary system होता है वो compose होता है एक तो skin से और एक skin appendages से skin appendages से मेरा मतलब है जिसे हमारे hair, जो skin के hair होते हैं, हमारे जो नाखून होते हैं, वो सब होते हैं skin appendages अब देखो अगर skin के मैं बात करूँ, तो जो skin होती है, वो एक तरह से physical barrier का काम करती है हमारा जो external environment है और जो हमारा body का internal environment है internal मतलब हमारा body का internal environment मतलब homeostasis और external environment जो भी हम देख रहे हैं ठीक है तो external और internal environment उन दोनों की बीच का एक physical barrier है कौन skin ठीक है ऐसे समझो आप जैसे मालो मैं यहाँ पर खड़ा हूँ ठीक है और मेरी पूरी body पर skin की covering गे जैसा कि आप जानते हैं ठीक है पूरी body पर covering गे अब आसानी से नुकसा नहीं पोचा सकता क्योंकि हमारे environment में चारो तरफ bacteria ही bacteria होते हैं पर वह bacteria हमें आसानी से नुकसा नहीं पोचा सकते क्योंकि हमारी पूरी animal body पर skin की covering होती है तो एक तरह से यह physical barrier का काम करते है ठीक है अब देखो skin का diagram मैंने आपको यहाँ पर दिखा रखा ह हूँ फिर आपको अच्छे से समझाता हूँ देखो जो हमारी skin के सबसे बाहर होता है वो होता है skin hair हमारे जो हाथ पाउं पर बाल होते है skin hair होते है ठीक है अगला है subaceous gland यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है subaceous gland ओके now next is sensory nerve ending हमारी पूरी skin पर sensory nerve ending होती है आपने neuron पढ़ा ह तो इसकी ending कुछ इस तरह से होती है ठीक है तो यह रहा देखो sensory nerve ending यह हमारी पूरी skin पर होती है इसका काम क्या होता है जैसे आपने किसी थंडी चीज़ को पकड़ा तो आपको फटाफट पता लग जाता है आपको किसी ने touch किया तो आपको पता लग जाता है क्योंकि आपक तरह का sensation हुआ ओके तो देखो सबसे बाहर हो गए hair फिर हो गया subisus gland फिर हो गया sensory nerve ending अब आया epidermis epidermis जो है outer layer होती है ठीक है फिर आती है dermis सबसे बाहर epidermis फिर आती है dermis उके बाद आती है subcutaneous tissue तो हमने क्या क्या देखा सबसे पलिए हमने देखा hair फिर हमने देखा subisus gland फ फिर हमने देखा epidermis, फिर हमने देखी dermis, epidermis के जस्ट नीचे जो आती है वो है dermis, फिर उसके भी नीचे आता है subcutaneous tissue, इस तरह से आपको skin का diagram बनाना है, सबसे पहले hair, फिर subconscious gland, फिर nerve ending, जिससे हमें sensation होती है, फिर epidermis जो बाहर की layer है, उसके अंदर होती है dermis, और उसके भी आता है subcutaneous tissue, फिर यह fat, muscle, collagen, sweat gland, यह तो सम्में होता है, फाइब फाइब ब्लास्ट वगेरा, अब चलते हैं आगे skin को start करते है, skin का diagram देख लिया, तो देखो skin के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है, skin जो है completely cover करती है हमारी body को continuously, कही से भी कटी हुई नहीं है, आप चेक कर सक continuously cover किया हुआ है, ठीक है, with the membrane living the body orifices, अब यहाँ पे orifice से मतलब क्या है, जिसे मालो आपकी जो नाक है, अब नाक का जो छेद है, होल है, अब यहाँ पे आपको बाहर तो skin है, पर अंदर क्या है, nasal membrane है, ठीक है, तो चलते हैं, continue करते है, skin का का काम होता है, protection का body temperature को regulate करने का, अब आप बोलोगे, सर, skin के से body temperature को regulate करेगी, तो skin जो है, वो पसीना निकाल कर आपकी body को थंडा करेगी, ठीक है, जैसे आप मालो कहीं गर्मी में गए, और बहुत जादा गर्मी है, तो आपका temperature तो फिर भी उतना ही रहता ना, जो आपका body temperature है, तो वो maintain के से रहता है, हमार body की जो skin है, वो skin जो है, पसीना निकालना शिरू कर देगी, sweat निकालना शिरू कर देगी, और जिससे हमारी body क्या हो जाएगी, cool हो जाएगी, तो skin जो है, temperature को regulation का काम भी करती है, साथी साथ, जो skin है, वो है, nerve ending रखती है, sensory, मैंने आपको बोला था न, touch वगेरा का, ठंडा ग area, 1.5 से 2 meter square होता है, adults में, skin की दो layer होती है, epidermis और dermis, okay, beneath this, we have subcutaneous and muscularis, देखो, totally तो 4 layer है, epidermis, dermis, subcutaneous, muscularis, पर mainly हम दो ही study करेंगे, epidermis और dermis, ये subcutaneous, ये muscularis हम नी पढ़ने वाले, epidermis, dermis को हम mainly देखेंगे, अब देखो, structure of skin में सबसे पहला है epidermis, epidermis जो होती है, most superficial होती है, सबसे बाहर वाली layer होती है, ठीक है, अब बाहर वाली layer है, तो protection का काम करना पड़ेगा, तो ये जो होती है, stratified keratinized squamous epithelium से मिलके बनी होती है, ये एक dead epithelium होता है, ठीक है, तो most superficial layer जो होती है, skin की, वो ह होती है epidermis, नाम सी पता लग रहा, api मतलब उपर वाली, ओके, तो epidermis is the most superficial layer of the skin, it is composed of steadified keratinized squamous epithelium, ओके, नाव नेक्स तम चलते हैं, varies in thickness, जो epidermis होती है, वो vary करती है, थिकनेस में, मतलब कहीं तो epidermis पतली होती है, और कहीं epidermis जो है, ठीक होती है, मोटी होती है, पाम म और soul में epidermis जो है, ठीक होती है, साथी साथ मैं बात करूँ, epidermis में कोई blood vessel नहीं मिलती, और ना ही nerve ending मिलती है, सबसे उपर के layer की बात करूँ मैं, इस skin की जो सबसे उपर के layer होती है epidermis, उसमें ना blood vessel मिलती है, ना nerve ending मिलती है, पर अगर मैं बात करूँ अंदर की, जब मैं अंदर जाऊंगा, deeper जाऊंगा, but deeper layer आर बात है दिन interstitial fluid from dermis, यहाँ पर इस line का मतलब क्या है कि जो deeper layer होती है, उसमें interstitial fluid मिलता है, ठीक है और वो interstitial fluid का क्या काम होता है, वो oxygen प्रोवाइट करता है nutrient प्रोवाइट करता है, देखो यहाँ पर लिखा है, but deeper layer आर बात है दिन interstitial fluid from dermis, वो क्या प्रोवाइट करता है, oxygen प्रोवाइट करता है कई भी अगर आपको पूछे कि blood क्या प्रोवाइट करता है, तो blood का काम होता है oxygen on nutrition का प्रोवाइट करना, okay, oxygen on nutrients को प्रोवाइट करना drain away as lymph, और जो lymph होती है, वहाँ से drain away, मतलब जो फालतु का material होता है उनका वो लेके चली जाती है, तो lymph का काम होता है, west material को ले जाना और interstitial fluid का काम होता है, oxygen on nutrition का प्रोवाइट करवाना, ठीक है अब आगे देखो जो हमारी epidermis थी, यह जो हमारी epidermis है, जो कि outer layer है skin की जिसके बारे में भी हमने पढ़ा, तो यह epidermis में भी दो layer और देखने को मिलेगी मतलब जैसे मालो यह epidermis है, ठीक है, यह इतनी बड़ी epidermis है तो अब epidermis के अंदर, एक तो होती है, अंदर ही अंदर वाली layer, और एक होती है, यह layer मतलब एक तो बाहर ही बाहर वाली है, एक अंदर ही अंदर वाली, ठीक है तो यहाँ पर नाम लिखे हुआ है, एक है deepest germinative, एक है superficial stratum condium ध्यान से सुनना, confused नहीं होना है, जो हमारी skin थी, skin की सबसे बाहर layer थी epidermis ठीक है, अब epidermis को हमने पढ़ा, ठीक है, अब epidermis को जब मैंने और अच्छे से देखा, zoom करके देखा तो मुझे पता लगा, कि एक तो अंदर ही अंदर layer मिल रही है, और एक बहार ही बहार layer मिल रही है मालो यह epidermis है, ठीक है, तो एक तो उपर की layer है epidermis में भी, और एक नीचे की layer epidermis में भी, ठीक है, तो यह दोनों layer का नाम लिखा हुआ है, deepest germinative और superficial stratum condium नाम से पता लग रहा, superficial, मतलब उपर ही उपर तो stratum condium है, और अंदर है germinative ठीक है, अब ध्यान से सुनते जाओ, तो ठीक है, यह बात तो clear हो गई, कि जो epidermis से उसके भी दू लेयर है मतलब layer तो बहुत सारी है, पर अंदर ही अंदर की तो deepest germinative है, और बाहर ही बाहर की superficial stratum condium है, ठीक है, तो जैसे माल लो, अंदर की मैं बात करूँ, deepest germinative ठीक है, तो यह अंदर की layer हो गई हमारी epidermis की, अब नाम क्या है deepest, तो पता लग या अंदर की है दूसरा नाम क्या है germinative, deepest germinative, मतलब यहाँ पर कुछ न कुछ germinate होगा, ठीक है, तो जो हमारी epidermis होती है यहाँ पर देखो, epidermis जो cell होती है, वो originate ही कहां से होती है, हमारी germinative layer से होती है, ठीक है एक बार ओर ध्यान से सुनो, यह है epidermis, बाहरी बाहर वाली layer कौन सी हो गई, superficial stratum corneum अंदर वाली layer कौन सी हो गई, deepest germinative, और जो यह deepest germinative layer है, यह क्या बनाती है, यह epidermis cell बनाती है, ठीक है ठीक है सर, यह है deepest germinative, और यह बनाती है epidermal cell, ठीक है अब इस epidermal cell को हम क्या करेंगे, keratinize ड्वाला बनाएंगे, क्योंकि यह उपर जाना चाहेगी यहाँ पर देखो जो पुरानी cell है वो नीचे आ जाएगी, और जो नई cell है वो बन-बन के उपर जाती जाएगी, ठीक है तो द्यान से एक बार और सुन लेना, कि epidermis में दो layer है, एक तो अंदर वाली deepest और एक बार वाली superficial जो अंदर वाली है germinative layer, वो क्या बनाती है, epidermis cell बनाती है undergo gradual changes as they progress toward skin surface तो द्यान से सुनो, जो deepest germinative है, वो नई cell बनाती है, जिसका नाम है epidermis cell, और वो cell जो है, उपर की layer पर जाती है, epidermis की ठीक है, high hope आपको clear हो गया होगा, मैंने चार बर repeat कर दिया, ठीक, तो जब वो उपर जाती है, जैसे मालों यह नई epidermis cell बनी, जिसको बनाया germinative ने, germinative ने बनाया, अब इसको उपर जाना है तो उपर जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको अपना cytoplasm जो है, replace करना पड़ेगा, 5-grass protein keratin से, ठीक है, जो keratin protein है, यहाँ पर इस cell में आएगा, क्यों, क्योंकि हमने बोलाता, जो epidermis की outer layer है, उसको hard होना पड़ेगा, strong होना पड़ेगा, क्योंकि उसकी उसे बाहर रहना है, ठीक है, environment के contact में रहना है, तो हम इसे क्या करेंगे, जो नई-नई epidermis cell बनी है, जो की inner layer से बनी थी, देखो, इस layer से बनी थी, deepest germinative से, क्या बनी थी, नई epidermis cell, अब उसके cytoplasm में हम क्या करेंगे, keratin भर देंगे, क्योंकि इसको उपर इउपर वाली layer के पास जा इबन के उपर आएगी, तो वो एक महिने में होता रहता है, ठीक है, अब कोई healthy epidermis हो, तो उसमें क्या-क्या होना चाहिए, कि यहाँ यह epidermis के layer, जो है, healthy है, तो हम कैसे बता सकते हैं, तो देखो, सबसे पहले लिखा हुआ है, de-squamation, ठीक है, de-squamation में क्या होगा, कि उपर क की cell जो है, हटनी चाहिए, तभी नीचे जो नई cell बनी, वो उपर जाएगी, यह property सही से होनी चाहिए, ठीक है, दूसरा है, effective keratinization, keratin का deposit होना ज़रूरी है, keratin होगा, नई epidermal cell में, तभी वो जो है, अच्छी epidermis कहलाएगी, तीसरा है, continue cell division, cell division तो ज़रूरी है ही सही, तो एक अच्छी healthy epidermis में, यह तीनो प्रोपर्टी होनी चाहिए, एक तो disk formation, एक effective keratinization, और एक continuous cell division, ठीक है, अब यह जो dermal पर पिला है, यह extra point है, आप चाहो तो पढ़ो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, यह blisters वगेरा, यह सब extra में लिखा हुआ है, आप चाहो तो प मिल जाएंगे हमारी website से, या फिर telegram से, notes के quantity और quality more than sufficient है, ठीक है, तो मैं आपको वह बता रहा हूँ, जो आपको example लिखना है, अगर किसी को और जानना है, तो यहां बीच में मैंने अच्छे अच्छे lines लिखी हुई है, आप दिख सकते हैं, अब देखो जो skin color है, वो कैसे affect होता है, melanocytes से, जितनी जादा melanocytes cell, उतना जादा melanin का production, ठीक है, melanin क्या है, एक pigment है, और यह melanin pigment जो है, responsible होता है, dark skin color के लिए, हमारी skin का color अगर dark है, मतलब हमें melanin बहुत जादा है, ठीक है, और अच्छी बात है, dark color होना चाहिए, ताकि आप skin cancer से बच जाओ, जिसका color जो ह तो उसको skin cancer के chances बहुत कम होते हैं, ठीक है, तो देखो, अबने बात करी थी, deep germinative layer की, epidermis में जो deep germinative layer होती है, उसी में melanocytes cell होती है, और यही melanocytes cell, जो है, melanin pigment के production के लिए responsible होती है, ठीक है, जितना जादा melanin, उतना जादा skin का dark color, Now second, यहाँ पर points लिखे हुए मैंने, कि amount is genetically determined and varies in different part, different part मतलब हर skin के अलग-लग जगे, अलग-अलग dark region होता है, ठीक है, तो जहाँ जादा dark है, मतलब हाँ पर melanin का production उतना ही जादा है, Number of melanocytes is fairly constant, लग-बग हर इंसान में, जो melanocytes cell का number होता है, वो constant होता है, पर फर्क क्या पड़ता है, कि कोई जादा dark है, तो कोई जादा fair, तो जो fair होते हैं, उसमें melanin का production कम होता है, जो dark people होते हैं, उसमें melanin का production जादा होता है, dark people in the sense जिसकी skin dark होती है उसमें melanin बहुत होता है सिधा सा concept है ओके ये दो concept ज़्यादा खास नहीं है इसको छोड़ सकते हो आप दोनों लाइनों को now next is dermis अब आए अपन second layer पर dermis पर और ये last layer है फिर function चालो हो जाएंगे इसके तो देखो epidermis में अपने दो layer देखी थी एक तो outer थी और एक inner थी जो inner वाली थी वो epidermal cell बना रही थी ठेक है अब dermis की बात करूँ तो epidermis के जस नीचे जो cell होती है वो dermis होती है consist of epithelial tissue and cushion the body from stress and strength जो dermis layer होती है वो हमारी epidermis layer के नीचे present होती है जैसे मालों यह epidermis layer है तो इसके नीचे जो यह layer है यह dermis layer है और यह जो है हमारे epithelial tissue की बनी हुई है ठीक है consist of epithelial tissue cushion the body from stress and strain अगर गलती से हमें stress और strain की condition आजाए हमारी skin में खिचाव आजाए या कई accident हो जाए तो उस दोरान dermis ही हमें बचाती है cushion provide करती है तो देखो dermis के लिए यहाँ पर क्या-क्या लिखा हुआ है सबसे पहला लिखा हुआ है कि जो dermis है वो epidermis के नीचे होती है जैसे मालों यह epidermis है epidermis तो यह क्या हुआ dermis हो गया ओके दूसरा point के आए यहाँ पर कि यह epithelial tissue की बनी है जो हमारी dermis layer है skin की वो epithelial tissue की बनी है और यह क्या provide करती है cushion provide करती है अगर हमारी skin में कोई sprays या sprayn आ जाता है तो उससे बचाती connect dermis layer ठेक है अब यहाँ पर यह लिखा है कि dermis tightly connected है tightly connected to epidermis by basement membrane जो हमारी epidermis layer है और जो नीचे वाली dermis layer है यह तो dermis हो गई यह epidermis हो गई दोनों tightly connect होती है किससे यह है basement membrane ठेक है तो यहाँ connected है यह तीनों point आपके clear हो गई अब देखो जैसे epidermis में दो layer थी विसे dermis में भी layer होती है एक होती है papillary एक होती है reticular बस आपको इतना याद रखना है इससे ज़्यादा आपको इसकी detail में नहीं जाना जैसे जाना है वो read out कर सकता है मैंने notes जो है sufficient provide कर रखे है साथी साथ हमारी skin में क्या-क्या होते है देखो hairs होती है glands होती है नाकून होते है ठीक है gland कौन-कौन सी subyceous gland जैसे ठीक है कुछ sweat gland भी होती है जैसे acrine, apocrine ओके acrine and apocrine नाव यहाँ पे लिखा है जो हमारा sweat होता है पसीना उसमे 99% तो water ही होता है 99% they contain water and some salt ओके traces of metabolic waste कुछ amount में metabolic waste भी होता है बहुत ही कम amount में traces का मतलब बहुत ही कम amount में ठीक है यहाँ पे आपको glands दे रखिए acrine, apocrine पढ़ लेना चाहो तो ज़्यादा important है नहीं नाव next अप देखेंगे functions functions of skin यह भी काफे ज़्यादा important देखो functions अपनने cover कर लिए जिसे फ्रोटेक्शन का काम होता है metabolism का काम होता है sensation का काम होता है sensation मैंने आपको बता दिया nerve ending होती है हमारी screen में तो sensation तो होगा protection कैसे कर रही है पूरी body को cover करके रख रही है तो bacteria का तो infect करने का chance नहीं बनता metabolism कैसे temperature regulation मैंने आपको पताया था temperature भी regulate करती है हमारी skin vitamin D का भी production करती है हमारी skin जब आप दूप में जाके खड़े होते हो तो हमारी skin जो है vitamin D का production करना शुरू कर देती है excretion भी करती है हमारी skin pH को भी regulate करती है हमारी skin तो देखो किसे याद रखोगे secretion, excretion similar है secretion, excretion storage, absorption कोई भी चीज को absorb करोगे तो उसका storage होगा ठीक है तो ऐसे आद रखो secretion, excretion, storage, absorption vitamin D production, temperature regulation regulation of pH दो तो regulation एक तो temperature एक pH बाकि secretion, excretion, storage absorption और vitamin D तो हम बोलते हैं कि दूप में जाने से हमारी skin जो है vitamin D बनाती है तो देखो वही सब लिखा है protection में, sensation में ठीक है, heat regulation में excretion में और vitamin D कैसे बनता है जो हमारी body में, skin में 7D hydro cholesterol रहता है तो जब भी UV light हमारी skin पर गिरती है तो वो 7D hydro cholesterol जो हमारी skin में है वो convert हो जाता है vitamin D में ठीक है, absorption भी होता है storage भी होता है, pH भी regulate होती है, हमारी pH जो होती है skin की, वो होती है 4.5 से 5.5 मतलब slightly acidic ओके, तो यह था आज का आज का आज का lecture, skin का, I hope आपको clear हुआ होगा, दो layer अपने पड़ी epidermis, dermis ठीक है, उसके बाद आपने देखा function of skin, I hope आपको lecture clear हुआ होगा, skin का diagram clear हुआ होगा, अगर आपको किसी और topics related doubt है, तो आप comment section में comment कर सकते हैं अगर आपका कोई cousin या भाई बंदू, class 10 या फिर 11-12 में need की preparation कर रहा है तो मैंने यहाँ पर इसी channel पे class 10 की science और 11-12 की need की preparation करवा रखी है, important question quick revision series, सब कुछ मिलेगा, इसी channel की playlist में, तो जरूर उन्हें suggest करें, have a nice day, thank you